हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो mushoku tensei के एक न्यू एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे कमेंट भी कर दीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे जो है हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए 40 कमेंट कर दीजिएगा। और साथ ही अभी तक आपने मेरे गेमिंग चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
तो
चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में हम यहाँ पे रूडियस को देखते हैं जो यहाँ पे सोच रहा होता है कि मुझे ब्रैडगी कॉन्टिनेंट में जाना है, लेकिन मैंने अभी तक सिल्फी से बात नहीं की है, क्योंकि यहाँ पे जो सिल्फी है वो जो है काफ़ी परेशान हो जाएगी और वो मुझे रोक लेगी और साथ में रोना भी शुरू कर देगी। इसलिए मैं यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया है उससे जो है डिस्कस करने आया हूँ। तभी यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलती है कि मैंने तुमको पहले ही मना किया कि तुम मत जाओ, तुम यहीं पे रुक जाओ, लेकिन रूडियस यहाँ पे कुछ भी नहीं बोलता।
ले
तो ऑस्ट्रेलिया बोलते ठीक है मैं समझ गई हूँ, मैं इसमें तुम्हारी कोई हेल्प नहीं कर सकती, हम लोग यहाँ पे चलते हैं। देखो पहले हमें इस माउंटेन को पार करके यहाँ पे जो बैड कॉन्टिनेंट है वहाँ पे जाना पड़ेगा, जिसके बाद नॉर्थन में हमें जो है यहाँ पे चलना पड़ेगा, वो भी जो है पूरे एक महीने, और एक महीने की ट्रिप के बाद हम जो रेपिनिया है वहाँ पे जो है पहुँच जाएंगे। तो रूडियस बोलते हैं कि तुम्हारी जो मेमोरी है वो तो बहुत ही कमाल की है।
तो
तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलती है लेकिन एक ही प्रॉब्लम है, यहाँ पे मेरा जो कर्स है वो। रूडियस बोलते हैं कि तुम चिंता मत लो, मैं यहाँ पे ट्रैवल के दौरान तुम्हारे साथ कभी भी नहीं सोऊंगा। जिसके बाद यहाँ पे रूडियस बोलते क्या तुमने क्लिफ से बात नहीं की? क्लिफ यहाँ पे एक मैजिकल टूल बना रहा है जिसे जो तुम्हारा कर्स है वो जो है वीक हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया कहती है कि अगर मैं उससे बोरो करती हूँ तो फिर मुझे उसे जर्नी के बारे में बताना पड़ेगा। तो रूडियस बोलते हैं क्या तुमने अभी तक जो उससे बात नहीं करी, मुझे लगता है कि तुम्हें उससे जो है बात कर लेनी चाहिए, आखिरकार ये तुम दोनों के फ्यूचर का सवाल है। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलती है ठीक है मैं उससे जो है बात कर लूँगी।
जी।
जिसके बाद रूडियस यहाँ पे स्कूल के अंदर घूम रहा होता है और ये कैलकुलेट कर रहा होता है कि इसको कितना टाइम लगने वाला है। यहाँ पे रूडियस बोलता है कि पूरे मुझे सोलह महीने लगेंगे, दूसरे शब्दों में कहूँ तो मुझे दो साल लगने वाले हैं अगर कंडीशन ठीक रही तब।
दूसरे
इसलिए मुझे लगता है कि मुझे सारे बंदों से अभी जो है बातचीत कर लेनी चाहिए। और ये पहुँच जाता है नैना से जो है बात करने। नैना बोलती कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम्हें कुछ चाहिए होगा क्योंकि तुम वैसे तो कभी आते नहीं। तो ये बोलते हैं कि ये सच बात है, लेकिन मेरे पास तुम्हारे लिए एक न्यूज़ है। तो नैना बोलती क्या न्यूज़ है?
है।
रूडियस बोलते कि मुझे बैलगढ़ जगह पे जाना है और मुझे जाने में दो साल लगेंगे। हाँ मुझे पता है कि मैंने तुमको कहा था कि मैं तुम्हारी जय हेल्प करूँगा, लेकिन मुझे माफ़ कर देना, मेरा जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब दो साल का नाम सुन के यहाँ पे नैना शौक में आ जाती है और ये बोलती क्या तुम्हें जो है दो साल लगेंगे वो भी जो है यहाँ पे जाने के लिए। जिसके बाद नैना यहाँ पे रूडियस को एक मैप देती है। तो रूडियस बोलते है कि ये क्या है, तो नैना बोलती है कि इसके अंदर पूरे वर्ल्ड में जहाँ पे जो क्रॉस सर्कल है वो कहाँ पे है वो जो है लिखे हैं। अब तुम इस पेज को यहाँ पे जो है ध्यान से पढ़ो। देखो यहाँ पे बेलगढ़ जाने के लिए यहाँ पे जो एक टेलीपोर्टेशन सर्कल बनाया गया है। अगर तुम उस सर्कल के अंदर जाते हो तो तुम जो बेलगढ़ पहुँच सकते हो और वहाँ से रेवेनिया जाने में तुमको जो है सिर्फ एक महीना लगेगा। तभी रूडियस बोलता है लेकिन तुमने मुझे आज से पहले ये बात तो नहीं बताई थी। तो नैना बोलती कि मैंने इस बात को जो है सीक्रेट रखा था। जिसके बाद नैना इसको जो है मैप समझाने लग जाती है। ये बोलती कि तुम इस जगह पे जाओगे और यहाँ पे जाके तुमको जो सर्कल है वो मिल जाएगा, जिसके बाद तुम यहाँ पे जो बैरनिया किंगडम है वहाँ पे जो है पहुँच जाओगे, जहाँ से तुम रेवेनिया बड़े आराम से जा सकते हो और यहाँ पे एक महीने के अंदर वापस भी आ सकते हो। तो रूडियस बोलता है इसका मतलब सिल्वी जब अपने बच्चे को जन्म देगी उससे पहले मैं यहाँ पे जो है आ जाऊँगा। जिसके बाद ये बोलता है कि तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। तो यहाँ पे नैना बोलती है कि ध्यान रखना कि ये जो खबर है ये जो बिल्कुल भी लीक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो वर्ल्ड है वो जो डिस्ट्रॉय हो सकता है इससे। रूडियस बोलता है कि तुम्हारा शुक्रिया। तो यहाँ पे नैना कहते हैं कि शुक्रिया अदा करने की कोई जरूरत नहीं है, मैंने जो है अपना यहाँ पे जो है रीपे किया है, तुमने मेरी हेल्प करी, मैं तुम्हारी हेल्प करी, हिसाब बराबर। अब तुम जल्दी से जाओ और यहाँ पे जो है वापस आओ। जिसके बाद रूडियस बोलता है ठीक है मैं जाता हूँ और वापस आता हूँ। नेक्स्ट सीन में जो रूडियस होता है वो समझा रहा होता है कि मुझे मेरे मॉम डैड की हेल्प करने के लिए जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे सिली बोलती कि मैं समझ गई हूँ, तुम जो ये घर है ये जो है मेरे हाथों में सौंप के जा रहे हो। तो रूडियस बोलते हैं कि मुझे माफ़ करना, मैंने अपना जो प्रॉमिस है उसको जो है पूरा नहीं किया, मैं एकदम से यहाँ पे जो है गायब हो रहा हूँ। सिल्वी बोलती है कोई बात नहीं, वैसे भी तुम एकदम से जो है गायब नहीं हो रहे। जिसका सिली बोलती कि वैसे तुम्हें यहाँ पे जाने में पूरे जो है दो साल लग जाएंगे ना। रूडियस बोलते कि हाँ, लेकिन यहाँ पे नैना ने मुझे एक रास्ता बताया है। असल में यहाँ पे एक टेलीविजन सर्कल है जिसके अंदर से अगर मैं गया तो मैं यहाँ पे एक महीने में जाके और आ सकता हूँ, हमारा बेबी बर्थ होगा उससे पहले मैं आ जाऊँगा। अब सिल्वी यहाँ पे टेलीविजन सर्कल के बारे में सुन के काफ़ी परेशान हो जाती है और ये बोलती है क्या वो सेफ तो रहेगा ना। तो रूडियस बोलते हैं कि तुम चिंता मत लो, वो जो है बिल्कुल सेफ रहेगा। जिसके बाद रूडियस यहाँ पे सिल्वी को बोलता है कि मैं जल्दी वापस आ जाऊँगा। फिर रूडियस यहाँ पे अपनी बहन को बोलता है कि तुम यहाँ पे जो सिल्वी है उसका जो है ध्यान रखना और यहाँ पे सारा काम अपने आप करने की कोशिश मत करना, जितना तुमसे हो पाए उतना ही करना। यहीं पे रूडियस नोएला को बोलता है कि अगर आयशा और सिल्वी काम को ना संभाल पाए तो प्लीज़ तुम इनकी हेल्प कर देना। तो यहाँ पे नोएला बोलती है ठीक है। इसका रूडियस बोलता है क्यों ना हम लोग जो बेबी का नाम है वो जो है रख ले। तभी यहाँ पे ये लोग शौक में आ जाते हैं और यहाँ पे सिल्वी बोलती है कि आखिरकार तुम इस तरह की बातें क्यों कर रहे हो, अगर तुम अभी बेबी का नाम रख दोगे इसका मतलब तुम घर पे कभी नहीं आओगे। तो यहाँ पे रूडियस बोलता है कि अच्छा ये बात है, अगर मैं यहाँ पे बेबी का नाम पहले रखता हूँ तो ये जो है सिग्नल होता है कि मैं वापस नहीं आऊँगा। तभी यहाँ पे आयशा बोलती कि मेरे पास एक आइडिया है, अभी तो हम लोग बेबी का नाम नहीं रखते, लेकिन फ़िलहाल के लिए हम उसको जूनियर रूडियस बुलाएंगे। तो रूडियस बोलता है ये ठीक है ना? तो यहाँ पे सिल्वी बोलती है कि हाँ ये जो है ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि रूडियस यहाँ पे बोल रहा होता है कि मैंने अपने जाने की खबर सबको जो है दे दी थी, लेकिन यहाँ पे जो बॉडी गार्ड है वो मुझे दिखाई नहीं दिया, लेकिन वो मेरी बात को समझ जाएगा बाद में।
जिस
इसके बाद मैंने प्रिंसिपल से बात की और यहाँ पे अपनी जर्नी की जो परमिशन है वो ले ली। तो यहाँ पे प्रिंसिपल ने मुझे जो किताबें हैं उसको भी जो है बोरो करने की परमिशन दे दी। तो मैंने यहाँ पे टेलीफोन मैजिक की किताबें और जो बैलेरा किंगडम है वहाँ की किताबें लेने की परमिशन दे दी। इसके बाद रूडियस बोलते हैं कि प्लान इस तरह से रहेगा, पहले हम लोग एक हॉर्स को जो है पिक करेंगे, हॉर्स जो है हमें जंगल के अंदर ले जाएगा और यहाँ पे हमें जंगल के अंदर जाने में एक हफ्ता लगेगा।
जिस
इसके बाद हम उस जगह पे पहुँच जाएंगे जहाँ पे वो टेलीफोन सर्कल है जो हमें बेलगढ़ किंगडम तक ले जाएगा और वहाँ पे जाने के बाद हम जो यहाँ पे रेवेनिया है वहाँ पे पहुँच जाएंगे पूरे जो एक महीने के अंदर और मैं अपनी फैमिली को जल्दी से रेस्क्यू करके यहाँ पे जो वापस आ जाऊँगा बिल्कुल उसी रास्ते से। जिसके बाद यहाँ पे रूडियस जो होता है तैयार होता है। तो ऑस्ट्रेलिया बोलते हैं तुम तैयार होना, तो रूडियस बोलता है कि हाँ मैं तैयार हूँ। तभी यहाँ पे जो क्लिफ होता है वो जो होता है पट्टे को लेके आ जाता है और ये बोलता है कि ये जो पट्टा है इसको जो है मैं छोटा नहीं कर पाया, लेकिन यहाँ पे इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जो
तो रूडियस पट्टे को ले लेता है। जिसके बाद यहाँ पे क्लिफ जो होता है ऑस्ट्रेलिया को गले लगाता है और यहाँ पे ये बोलता है कि तुम जल्दी वापस आना और हम लोग यहाँ पे जो है मैरिज कर लेंगे और मुझे तुम्हारे कर्ज से कोई मतलब नहीं है, मैं यहाँ पे तुम्हारे लिए एक घर खरीदूंगा जहाँ पे हम दोनों साथ में जो है रह सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया बोलती क्या तुम एक ऐसी लेडी के साथ रह सकते हो जो यहाँ पे तुमको इतना परेशान करती है और तुमको बिना बताए यहाँ पे जो जर्नी है उस पे जाने के लिए तैयार हो जाती है। तभी यहाँ पे क्लिफ बोलता है कि हम जो मिली परंपरा है उसके हिसाब से यहाँ पे जो है मैरिज करेंगे, मुझे पता है कि तुमको ये काफ़ी अच्छा लगता है। ऑस्ट्रेलिया बोलती है कि मुझे तुम काफ़ी अच्छे लगते हो, मुझे दुनिया से और कुछ भी नहीं चाहिए। तभी यहाँ पे जो सिल्वी होती है वो रूडियस को गले लगा लेती है।
जो
यहाँ पे रूडियस अपनी बहनों को बोलता है कि प्लीज़ तुम लोग जो है सिल्वी का ध्यान रखना। तो यहाँ पे इसकी बहनें बोलती कि तुम चिंता मत लो, हम जो है अपना बेस्ट करेंगे।
जिस
इसके बाद ये लोग जा रहे होते हैं। तभी ऑस्ट्रेलिया बोलती कि तुम चिंता मत लो, मैं यहाँ पे जो रूडियस है उसकी जो है रक्षा करूँगी और ये तुम्हारे बेबी के बर्थ होने से पहले वापस आ जाएगा। सिल्वी बोलती कि आप भी अपना जो है ध्यान रखिएगा ग्रैंड मदर।
जिस
इसके बाद ये लोग घोड़े पे सवार होके यहाँ पे जो है जा रहे होते हैं। यहीं पे हम देखते हैं कि एक हफ्ता बीत जाता है। जिसके बाद ये लोग यहाँ पे जो है आ जाता है जंगल के अंदर।
अंदर
अंदर आने के बाद यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया होती है उसको जो माउंटेन होता है वो मिल जाता है। यहाँ पे रूडियस बोलता है कि देखने से बिल्कुल यही लग रहा है। यहाँ पे रूडियस बोलता है कि इसके अंदर एक जो ड्रैगन है वो यहाँ पे हो सकता है और यहाँ पे जो ड्रैगन होते हैं वो अपने उसूलों के पूरे जो है पक्के होते हैं और ये ड्रैगन एक जो है सिल्वर ड्रैगन है, अगर इसने हमें देख लिया तो ये जो सेकंडों में हमें जो है मार डालेगा। अब रूडियस यहाँ पे जो बैरियर होता है उसको जो है ऑन कर देता है।
अब
यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलती है कि आखिर ये किस टाइप का मैजिक है। जिसके बाद इनके सामने एक खंडर आ जाता है। ये लोग उस खंडर के अंदर जो है जा रहे होते हैं। ऑस्ट्रेलिया बोलती है लगता है कि ये बहुत ही पुरानी खंडर है और यहाँ पे ये देखने से बिल्कुल जो लेबर सिटी है उसी की तरह लगती है। जिसके बाद ये लोग जो मैजिक सर्कल होता है उसके पास पहुंच जाते हैं। यहाँ पे रूडियस एक किताब को निकाल लेता है और ये बोलता है कि हाँ ये जो है वही मैजिक सर्कल है जो इसमें बना हुआ है। और साथ ही यहाँ पे इस किताब में जो मैजिक सर्कल है उसके बारे में बहुत सारी जानकारी लिखी हुई है, जैसे कि ये मैजिक सर्कल दो तरफा है, यानी तुम अंदर जा भी सकते हो और वापस यहीं पे आ भी सकते हो। रूडियस बोलते कि मैंने यहाँ पे जो मैजिक सर्कल है उसके बारे में बहुत पहले पढ़ा था, लेकिन आज ये जो है यहाँ पे काम दे रहा है।
रहा है।
रूडियस यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का बोलता है क्यों ना हम एक दूसरे का हाथ जो है पकड़ ले। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलती कि मुझे काफ़ी ज़्यादा बैड फीलिंग आ रही है क्योंकि यहाँ पे मैजिक सर्कल को लेके मेरे जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी बेकार रहे हैं। तो रूडियस बोलता है कि तुम चिंता मत लो, मेरे भी काफ़ी बेकार हैं। जिसके बाद ये लोग फाइनली यहाँ पे जो है पहुँच जाते हैं दूसरे टनल के अंदर और ये लोग बोलते लगता है कि हम लोग पहुँच गए। फिर रूडियस बोलता है क्यों ना मैं चेक करूँ कि हम लोग वापस जा सकते हैं कि नहीं जा सकते। ऑस्ट्रेलिया बोलती कि तुम मत जाओ, मैं जाके चेक करती हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहती कि यहाँ पे पोल को पता लगे कि उसका बेटा यहाँ पे टेलीफोन सर्कल के अंदर जो है गायब हो चुका है। जिसके बाद ये चेक करने के लिए जाती है और वापस आ जाती है और ये बोलती है कि ये वापस आ सकता है। रूडियस बोलता है लेकिन तुमने काफ़ी टाइम ले लिया। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलती है कि नहीं, मैंने यहाँ पे बहुत जल्दी जंप लगाया था। तो रूडियस बोलता है कि अच्छा, इसके अंदर जो टाइम लैप है वो जो है फैला हुआ है। जिसके बाद रूडियस बोलता है कोई बात नहीं, फाइनली तुम आ चुकी हो, यही मैटर करता है। फिर ये लोग बाहर की तरफ आ जाते हैं और बाहर यहाँ पे रेगिस्तान होता है। रूडियस यहाँ पे बोलता है कि हम लोग फाइनली जो बैरिसा किंगडम है वहाँ पे जो है पहुँच चुके हैं। जिसके बाद रूडियस बोलता है कि लगता है कि ये कोई एंशिएंट बिल्डिंग रही होगी, यहाँ पे जो लोग हैं उन्होंने जो है इसके बारे में पता किया होगा और वो आने जाने के लिए इसका जो इस्तेमाल करते होंगे। रूडियस यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया से बोलता है कि बताओ अब हमें क्या करना चाहिए, क्या तुम यहाँ पे आगे चलना चाहती हो कि नहीं। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलती कि जो सनसेट है वो होने वाला है, हम चाह के भी आगे नहीं चल सकते, हमें जो है यहीं पे रुकना चाहिए। इसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग एक टेंट बना के रुक जाते हैं उसके अंदर। यहीं पे रूडियस को एक अजीब सी स्मेल आती है, जिसके बाद ये यहाँ पे जो अजीब हरकतें करने वाला होता है, लेकिन एकदम से ये बाहर आता है और ये बोलता है कि आखिरकार ये सब मुझसे क्या हो रहा है, लेकिन अब मैं करूँ क्या, मैं अपने आप को यहाँ पे जो है रोक ही नहीं पा रहा। तभी यहाँ पे एक लड़की जो होती है आ जाती है और रूडियस को अपनी तरफ बुलाती है। यहाँ पे रूडियस इसके पास जो है तो जाने वाला होता है, तभी जो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया होती है वो आ जाती है और लड़की के ऊपर हमला करती है और हम देखते हैं कि लड़की असल में एक चमगादड़ होती है और यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया होती है वो इस लड़की को मार डालती है और ऑस्ट्रेलिया बोलती है कि ये लड़की यहाँ पे जो है खुशबू फैलाती है जिसका बंदा पागल हो जाता है। यहाँ पे रूडियस अभी जो होता है पागल हो चुका होता है, तभी यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के सर पे मारती है और ये ठीक हो जाता है। नेक्स्ट सीन में ये लोग एक तूफान में फंस जाते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ देर बाद ही ये लोग निकल जाते हैं। तभी इनको एक गांव दिखता है, ये लोग उस गांव के अंदर जाते हैं और यहाँ पे जो है खाना खाते हैं और जिसके बाद ये फिर से जो है सोने के लिए जा रहे होते हैं। तभी ऑस्ट्रेलिया बाहर जा रही होती है, तो यहाँ पे रूडियस बोलते हैं कि तुम कहाँ पे जा रही हो? तो ऑस्ट्रेलिया बोलती कि मैं सोने जा रही हूँ पहले। रूडियस कहता है लगता है कि यहाँ पे जो क्लिफ है उसका जो मैजिक है वो जो है काम कर गया, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया कर्स कमज़ोर हो रहा है, लेकिन जल्दी से सब कुछ ठीक करके मुझे जो है घर जाना है।
लेकिन
जिसके बाद हम देखते कि ये लोग यहाँ पे जो है फिर से आगे की तरफ जा रहे होते हैं, तभी एकदम से बहुत बड़ी दीवार आ जाती है। तो यहाँ पे रूडियस अपने मैजिक का इस्तेमाल करता है और मैजिक का इस्तेमाल करके ये लोग जो है दीवार के ऊपर आते हैं। तभी एक ड्रैगन इनके ऊपर हमला कर देता है, लेकिन रूडियस यहाँ बच जाता है। अब यहाँ पे दो ड्रैगन आ जाते हैं, तो यहाँ पे रूडियस और ऑस्ट्रेलिया दोनों जो है लड़ना शुरू कर देते हैं। यहीं पे रूडियस अपना जो होता है मैजिक का इस्तेमाल करता है और फायर मैजिक की हेल्प से ये जो होता है उस बीस्ट को जला देता है और जिसके बाद ये ऑस्ट्रेलिया की हेल्प करता है और यहाँ पे इस बीस्ट को भी मार देता है। फिर रात को ये लोग जो है उस बीस्ट को यहाँ पे जो होते हैं पका रहे होते हैं। तो यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया होती है बोलती है कि तुम सही में जो खाना है उसको जो है काफ़ी अच्छा जो है पका लेते हो।
पे
इसके बाद ऑस्ट्रेलिया खाने को खा रही होती है, एकदम से ये अपनी उंगलियों को चाटना जो है शुरू कर देती है। तो यहाँ पे रूडियस बोलते हैं कि तुम्हें थोड़ा तमीज़ से खाना चाहिए।
तो
यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलती है कि तुम तो बिल्कुल अपनी मॉम की तरह बात कर रहे हो। तो यहाँ पे रूडियस बोलते हैं क्या मेरी मॉम भी इसी तरह बोला करती थी? तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलते कि हाँ तुम्हारी मॉम कहती कि तुम यहाँ पे जो एक लेडी हो और एक लेडी की तरह तुम पेशा हो, समझी ना। फिर यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलते कि जब मैं पहली बार तुम्हारी मॉम से मिली थी तो वो जो है तुम्हारी एज की थी और यहाँ पे वो जो थी बिल्कुल एक इनोसेंट बच्ची की तरह थी जिसको यहाँ पे कोई समझ नहीं थी।
एक।
जिसके बाद यहाँ पे तुम्हारे डैड मिले और उन्होंने उससे जो है शादी कर ली। तो यहाँ पे रूडियस बोलते कि वैसे तुमने एक बार कहा था कि यहाँ पे मेरे डैड तुमसे जो है माफ़ी मांगने वाले हैं, क्या तुम मुझे बताना चाहोगे कि आखिरकार वो कौन सी बात थी जिसके लिए मेरे डैड तुमसे जो है माफ़ी मांगने वाले थे? तो ऑस्ट्रेलिया बोलते कि वैसे यहाँ पे तुम अपने डैड की हिस्ट्री के बारे में ना ही पूछो, फैसले उनकी लव हिस्ट्री के बारे में तो अच्छा ही रहेगा। तो यहाँ पे ये बोलता है ठीक है मैं नहीं पूछूंगा। यहाँ पे रूडियस कहता है कि ये बिल्कुल ठीक बोल रही है, मुझे यहाँ पे पोल के बारे में इससे जो है नहीं पूछना चाहिए, पता नहीं उसने क्या किया होगा। जिसके बाद यहाँ पे रूडियस बोलते हैं कि तुम चिंता मत लो, जैसे ही हम रेवेनिया पहुँचेंगे मेरे डैड तुमसे जो है माफ़ी मांग लेंगे। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोलते कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हारे डैड को माफ़ जो है नहीं करने वाली। अब दोस्तों यहीं पे जो एपिसोड होता है वो ख़त्म हो चुका होता है। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मैं आपको मिलूंगा अगले एपिसोड के अंदर। लेकिन आप मेरे गेमिंग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए ठीक है, बाय बाय।